नमस्ते डियर व्यूअर्स, तो आज के इस वीडियो का हमारा जो टॉपिक है वो है relation between circular and hyperbolic functions. पिछले वीडियोस में हम लोग Circular और Hyperbolic Functions के बारे में पढ़ चुके हैं, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, दोनों का रिलेशन ऑब्टेन कर लेते हैं, इस वीडियो को छोटा रखते हैं। अब देखिए, पिछले वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि साइन जेड जो, अ, Circular फंक्शन है, इसका वैल्यू हम लोगों ने कुछ ऐसे लिखा था, ई पे power I Z minus E पे power minus I Z by two I, ठीक है। अब अगर यहाँ पर z का जो z जो है, अगर इस z का वैल्यू हम लोग आई एक्स सब्सटीट्यूट कर दें तो हमें क्या मिलेगा, हमें कुछ ऐसा एक एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा, sine I x is equal to E पे power I bracket I x minus, ठीक है, z का वैल्यू सब्सटीट्यूट किए हैं आई एक्स, ठीक है, ई पे पावर माइनस आई, और यहाँ पर क्या है z, z का वैल्यू क्या होगा I x by two I, ठीक है। Sine I x is equal to, देखिए आई आई क्या होगा, आई स्क्वायर, आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है नेगेटिव वन, तो क्या होगा e power minus x minus I और आई क्या होगा आई स्क्वायर जिसका वैल्यू नेगेटिव वन और ये एक और नेगेटिव है मतलब पॉजिटिव, तो क्या हो जाएगा e power positive x by two I. अब आप यहाँ पर थोड़ा सा गौर से अगर देखिएगा तो हम कुछ ये जो न्यूमरेटर में एक्सप्रेशन है इसे हम लोग कुछ ऐसे लिख सकते हैं। देखिए माइनस ई पे पावर एक्स, ठीक है, माइनस ई पे पावर माइनस एक्स, कुछ ऐसे लिख सकते हैं, by two into one by I आप कर दीजिए। अब आप इस माइनस को कुछ देर के लिए भूल जाइए, आपको क्या याद आ रहा है ई पे पावर एक्स माइनस ई पे power minus x by two, ये क्या था, ये साइन हाइपरबोल एक्स का ये, ये फॉर्मूला था, तो हम लोग यहाँ पर ये पुट कर सकते हैं sine hyperbole x x by I. अब इस आई को आप क्या कीजिए, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में मल्टीप्लाई कर दीजिए। मल्टीप्लाई करने के बाद क्या होगा कि ये साइन तो आगे आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर ये नेगेटिव है, आप इसे भूलिएगा नहीं, ठीक है। ये आई और ये आई दोनों का वैल्यू क्या हो जाएगा आई स्क्वायर, आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है नेगेटिव वन, यहाँ नेगेटिव वन और यही नेगेटिव दोनों कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा या पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये आई क्या हो जाएगा आगे आ जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा आई साइन हाइपरबोल एक्स। मतलब है कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि sine I x is equal to I sine hyperbole x, ठीक है, मतलब जो Circular फंक्शन है वो Hyperbolic Functions से कुछ ऐसे रिलेटेड हो रहा है। बिल्कुल उसी तरीके से अगर आप यहाँ पर, आपको याद होगा हमने कॉस जेड का वैल्यू भी फाइंड आउट किया था कुछ, वो कैसे फाइंड आउट किया था कॉस जेड का वैल्यू ई पे power I Z plus E पे power minus I Z by two, ठीक है।
कॉस जेड वाले में यहाँ डिनोमिनेटर में आई नहीं होता है, साइन जेड में सिर्फ होता है, ठीक है। अब अगर बिल्कुल उसी तरीके से जेड का वैल्यू आई एक्स सब्सटीट्यूट कर दीजिए, जेड का वैल्यू आई एक्स आप सब्सटीट्यूट करिएगा तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, cos I x is equal to e पे पावर आई, जेड का वैल्यू आप आई एक्स सब्सटीट्यूट कीजिए प्लस ई पे पावर माइनस आई, जेड का value I x by two. अब आप, अब आपको ध्यान होगा आई और आई क्या होता है, आई स्क्वायर जिसका वैल्यू नेगेटिव वन होता है, तो ई पे पावर माइनस एक्स प्लस, देखिए आई और आई क्या हो रहा है, आई स्क्वायर जिसका वैल्यू नेगेटिव वन और एक नेगेटिव पहले से, मतलब पॉजिटिव ई पे पावर एक्स बाई टू, ठीक है। तो ये क्या हो गया, कॉस आई एक्स। अब आप बिल्कुल ध्यान से अगर सोचिएगा तो आपको ये जो वैल्यू दिख रहा है ये वैल्यू किसका है, कॉस हाइपरबोला एक्स का वैल्यू है ये। तो cos I x is equal to cos hyperbol x, देख रहे हैं ना, ये भी रिलेशन आ गया किस किस, ये Circular फंक्शन हो गया, ये Circular फंक्शन है और ये हाइपरबोलिक फंक्शन है, दोनों के बीच का रिलेशन बिल्कुल उसी तरीके से ऑब्टेन किया जा सकता है, किया जा सकता है। Tan I x is equal to I tan hyperbol x, बिल्कुल उसी तरीके से आप tan I x is equal to I tan hyperbol x को ऑब्टेन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तरीका है रिलेशन ऑब्टेन करने का Circular और Hyperbolic Functions के बीच का।